Welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि झूठी पत्नी जब पति के ऊपर maintenance का केस करती है या फिर अन्य कोई केस करती है तो काफ़ी खुश रहती है, क्योंकि उसकी एक सोची समझी साजिश होती है पति और पति के जो रिलेटिव है यानी कि रिश्तेदार हैं उनको फंसाने की। तो उस साजिश में वो सफल हो जाती है। बाद में वो maintenance का केस और कर देती है, यानी कि एक तो झूठे केस वो कर रही है, ऊपर से maintenance की डिमांड और करती है, इसलिए वो maintenance का केस कर देती है। तो maintenance का केस करके वो काफ़ी खुश रहती है, काफ़ी खुश रहती है, उसकी ये चाल सक्सेस हो जाती है। तो यहाँ पे आज एक एडवोकेट होने के नाते जो पति है यानी कि जो पीड़ित पति है जिसके साथ में गलत हुआ है, उसको मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि उसके साथ में अगर ऐसा हुआ है, उसकी पत्नी ने उसके ऊपर झूठे एलिगेशन लगा के झूठे केस किए हैं, बाद में maintenance की भी डिमांड कर रही है, तो यहाँ पे उस पत्नी को आगे जाके रोना पड़ेगा, रोना पड़ेगा और वो पत्नी आपसे माफ़ी भी मांगेगी और उसने जो केस किए हैं उन केसों को वो वापस भी लेगी। तो पूरा प्रोसीजर इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो बिल्कुल अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए, पूरी जानकारी आपके समझ में आ जाएगी। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं, स्क्रीन के ऊपर मेरे नंबर शो हो रहे हैं, अपॉइंटमेंट बुक करवा के डायरेक्ट कॉल के ऊपर मेरे से बात कर सकते हैं, अपनी लीगल प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो पति को क्या करना है कि उस maintenance की पिटीशन को बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, उसके हर एक पॉइंट को समझना है। यहाँ पे पति को पता चल जाएगा कि उस maintenance की पिटीशन में उन बातों का जिक्र नहीं किया गया है कि अब तक पति पत्नी के ऊपर कितना रुपया खर्च कर चुका है, यानी कि उसके घूमने फिरने पे, उसके राशन पे, उसके कपड़ों पे, या फिर उसके मेडिकल पे, या फिर उसके अदर खर्चों के ऊपर मतलब कितना रुपया पति खर्च कर चुका है, उनका जिक्र उस पिटीशन के अंदर नहीं मिलेगा। तो इसका रिकॉर्ड पति के पास में होता है, पति को पता होता है और पति के पास में इसका रिकॉर्ड भी होता है, उसके पास में एविडेंस भी होता है। तो यहाँ पे ये सबसे बड़ी बात पति के पास में होती है। दूसरा क्या होता है कि पति के पास में अगर ऐसी कुछ रिकॉर्डिंग है जिसमें पत्नी पहले धमकी दे चुकी है कि मैं तेरे को झूठे केसों में फंसा दूंगी, मैं तेरी ज़िंदगी बर्बाद करवा दूंगी, मैं तेरी नौकरी वोकरी हटवा दूंगी, या फिर तू मुझे इतने रुपए दे दे, मैं तेरे को झूठे केसों में नहीं फंसाऊंगी, या फिर वो गाली गलौच निकालती है, अभद्र व्यवहार करती है, घर में रहना उसका मुश्किल कर रखी है, तो इस तरीके की कोई रिकॉर्डिंग हो, ऑडियो वीडियो जो भी रिकॉर्डिंग हो, एविडेंस हो, और यहाँ पे घूमने फिरने के जो भी बिल्स हैं अब तक वो जितने रुपये पत्नी के ऊपर खर्च कर चुका है, तो ये तमाम प्रकार के जितने भी एविडेंस हैं, यानी कि जितने भी एविडेंस पति के पास में बनते हैं, इन सभी एविडेंस को ले जाके उस maintenance के केस में पति को दे देने हैं, उस maintenance के केस में दे देने हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आती है, तो इसको आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। इससे क्या होगा कि वहाँ पे ये प्रभाव पड़ेगा, मजिस्ट्रेट साहब के ऊपर ये प्रभाव पड़ेगा कि ये पति पहले इतने रुपए खर्च कर चुका है और यहाँ पे घूमने फिरने की ये पिक्स भी है, ये वीडियोज भी हैं, इसमें बिल्कुल ये एंजॉय कर रहे हैं, पति बिल्कुल अच्छी तरह से इसको रख रहा है, साथ में घूम भी रहा है, फिर भी रहा है, एंजॉय भी कर रहा है और यहाँ पे वो इतने रुपए भी इसके ऊपर खर्च कर रहा है, राशन पे भी खर्च कर रहा है, यहाँ पे कपड़ों पे भी खर्च कर रहा है, मेडिकल पे भी खर्च कर रहा है और यहाँ पे फिर भी पत्नी मतलब गलत बोल रही है, झूठे केसों में फंसाने की धमकी दे रही है, जिंदगी बर्बाद करने की धमकी दे रही है। तो यहाँ पे गलती इस पत्नी की ही है, यानी कि इन तमाम प्रकार के एविडेंस से गलती उस पत्नी की सामने आ जाएगी, उस कोर्ट के सामने आ जाएगी, उन मजिस्ट्रेट साहब के सामने आ जाएगी, जिससे उसका maintenance नहीं बनेगा। ये तो है पहला स्टेप। दूसरा स्टेप ये बता देता हूँ कि maintenance केस का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है क्रॉस एग्जामिनेशन। क्रॉस एग्जामिनेशन, तो उस क्रॉस एग्जामिनेशन में इस तरीके से घुमा फिरा के क्वेश्चन वाइफ से करने हैं कि यहाँ पे वो झूठी साबित हो जाए, उसका झूठ सामने आ जाए। तो इस तरीके से उससे घुमा फिरा के क्वेश्चन करने हैं। तो यहाँ पे जब उसकी झूठ सामने आ जाए, यानी कि पहले तो और कुछ बात बोलती है पति के बारे में, और कुछ लिखवाती है कि पति की इतनी इनकम है, इतना कमाता है, यहाँ यहाँ से इसकी इनकम आती है, और बाद में क्रॉस एग्जामिनेशन में उसकी सारी सच्चाई सामने आ जाती है, यानी कि वो झूठी वहाँ पे साबित हो जाती है। यहाँ पे क्रॉस एग्जामिनेशन में इस तरह से क्रॉस किया जाता है आपके द्वारा, आपके द्वारा इस तरीके से उससे क्वेश्चन किया जाता है कि वो वहाँ पे झूठी साबित हो जाती है। तो यहाँ पे ये पल्स पॉइंट पति के पास में हो जाता है। पति के पास में ये अधिकार है कि वो CrPC 340 की कार्रवाई उसके ऊपर करवा सकता है और उसको जेल तक भिजवा सकता है। तो यहाँ पे पल्स पॉइंट एक पति के पास में होता है। यहाँ पे क्रॉस एग्जामिनेशन का, क्रॉस एग्जामिनेशन का प्लस पॉइंट पति के पास में होता है। तो ये maintenance केस के बारीक पॉइंट होते हैं, बारीक तो होते हैं पर ये बारीक पॉइंट ही आपको केस को जितवा देते हैं, तो इनका आपको विशेष ध्यान रखना है। तो पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी, तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और लोगों को भी इस जानकारी का पता चल सके। और मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, अभी भी अगर कोई जानकारी समझ में नहीं आई है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए, स्क्रीन के ऊपर मेरे नंबर शो हो रहे हैं, अपॉइंटमेंट बुक करवा के डायरेक्ट कॉल के ऊपर मेरे से बात कर सकते हैं, अपनी लीगल प्रॉब्लम का सोल्यूशन पा सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।